नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के एजुकेशनल यूट्यूब चैनल के अंदर। तो आज के बदलते के दौर के अंदर जिस तरह से सबकी लाइफस्टाइल हो चुकी है तो उसके अकॉर्डिंग टू अलग अलग जो प्रॉब्लम्स जो है वो लोग फेस कर रहे हैं, जिसमें से कुछ प्रॉब्लम्स है जैसे कि बहुत ज़्यादा जो है वो थकावट फील होती है, थकावट आपको काफ़ी ज़्यादा लगती है, फिर कमजोरी जैसा आप महसूस करते हैं, दुर्बलता जैसा महसूस करते हैं, आलस आती है, सुस्ती जैसा आप फील करते हैं और इम्यूनिटी जो है वो आपकी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। तो ये सब प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए एक बहुत अच्छे हेल्थ सप्लीमेंट्स के बारे में हम आज के VIDEO LECTURE के अंदर बात करने वाले हैं। तो हम जानेंगे ये हेल्थ सप्लीमेंट्स के बारे में डिटेल में और सीखेंगे कि उसका बेसिक वगैरह क्या है ये मेडिकेशन का, फिर उसके मैन्युफैक्चर क्या है उसके बारे में हम जानेंगे, उसका यूज़ वगैरह क्या है, फिर डोज क्या है, प्राइस वगैरह क्या है, किस तरह से ये मेडिकेशन जो है अपना आ, काम करता है, फिर मैकेनिज्म उसकी क्या रहेगी, साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह उसके क्या है, उसके अलावा हम जानेंगे उसके वार्निंग्स क्या रहेंगे, प्रेगनेंसी में आप यूज़ कर सकते हैं या नहीं, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या रहेंगे और कौन से ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस रहते हैं और कैसे आप ये मेडिकेशन को परचेस करते हैं। तो सबसे पहले आते हैं हेल्थ ओके मेडिसिन के बेसिक इंफॉर्मेशन के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है वो ऐसे क्लास की मेडिसिन है कि जिसको हम न्यूट्रास्यूटिकल्स कहते हैं और स्पेशली इसके अंदर अलग अलग न्यूट्रिशंस जो है वो अवेलेबल है और ये मेडिकेशन जो है वो टैबलेट के फॉर्म में अवेलेबल है कि जिसके अंदर थर्टी टू जितने इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशंस जो है वो अवेलेबल है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो मैनकाइंड PHARMA जो है उसके मैन्युफैक्चर है और मैनकाइंड PHARMA का नाम सुनते ही सबसे पहले ट्रस्ट एंड क्वालिटी का हमें जो है वो ख्याल आता है। तो अब जानते हैं उसके जो 32 इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स है, तो सबसे पहले उसके अंदर जो है वो दो एनर्जी बूस्टर जो अवेलेबल है। पहला एनर्जी बूस्टर है वो है टॉरिन करके है और जो दूसरा एनर्जी बूस्टर है वो है जिनसेंग है। फिर 10 जितने protein and amino acids present है, विटामिन्स प्रेजेंट है और 8 जितने मिनरल्स उसके अंदर प्रेजेंट है। तो इस तरह से टोटल 32 जितने इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशंस ये मेडिकेशन के अंदर अवेलेबल है। दो मेन इंपॉर्टेंट एनर्जी बूस्टर्स की या की हम बात करें तो नेचुरल जिनसेंग है कि जो 42.5 मिलीग्राम जितना ये एक टैबलेट के अंदर अवेलेबल होता है और टॉरिन जो है वो 500 सौ एम जी जितना इसके अंदर अवेलेबल है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे बॉडी के अंदर कि ये मेडिकेशन जब आप लेते हैं तो ये दोनों इंग्रेडिएंट आपको 24 आवर्स तक काफ़ी ज़्यादा अच्छी एनर्जी जो है वो प्रोवाइड करते हैं कि जो आप कमज़ोर फील करते हैं, थकावट महसूस करते हैं, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं ये दो मेन एनर्जी बूस्टर इंग्रेडिएंट।
फिर प्रोटीन एंड एमिनो एसिड्स भी इसके अंदर प्रेजेंट है कि जिसकी लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 10 जितने प्रोटीन एंड एमिनो एसिड्स जो है वो इसके अंदर अवेलेबल है। फिर विटामिन का लिस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये मेडिकेशन के अंदर अवेलेबल है। आठ जितने मिनरल इसके अंदर अवेलेबल है कि जिसकी क्वांटिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं लिस्ट के अंदर। मैन्युफैक्चर की हम बात करें यहाँ पे डिटेल में तो मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल जो उसके मैन्युफैक्चर है कि जो एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है, जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो दिल्ली में है। अब आते हैं ये मेडिकेशंस के यूज़ के बारे में कि किस तरह से ये मेडिकेशन काम भी करती है और कौन से अलग अलग प्रॉब्लम्स के अंदर आप ये मेडिकेशन को जो है वो यूज़ करते हैं। तो जब किसी को बहुत ज़्यादा जो है वो थकावट होती है कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो पर्सन है वो काफ़ी ज़्यादा थका हुआ है, काफ़ी थकावट वो महसूस कर रहा है, जिसको हम फटीग या फिर टायर्डनेस वगैरह कहते हैं, तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप ये मल्टीविटामिन को यूज़ कर सकते हैं। फिर इसके दूसरे यूजेस हम देखें तो जो जनरल डेबिलिटी या फिर जो वीकनेस आप फील करते हैं, यानी कि दुर्बलता यानी और कमजोरी, कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं कि जो पर्सन है वो काफ़ी ज़्यादा कमजोरी महसूस कर रहा है, जो रूटीन काम है वो करने में भी वो कई बार असफल रहता है, कुछ भी थोड़ा बहुत काम करने के बाद वो थक जाते हैं, कमजोरी जैसा महसूस करते हैं, जैसे कि बैटरी चार्ज ही ना हो और वो फ़ोन कैसे काम करता है, बार बार बंद हो जाए या फिर प्रॉपर चार्ज नहीं रहे, तो ऐसे ही आपकी बॉडी भी हो जाती है। तो ये मेडिकेशन लेने के बाद क्या होता है कि आपकी एक बॉडी जो है वो प्रॉपर अच्छे से काम करती है, स्टेमिना जो है वो आपको मिल रहता है और एक आपकी वीकनेस और कमजोरी जो है वो दूर होती है। तो अगर आप इस तरह के प्रॉब्लम फेस करते हैं तो ये हेल्थ सप्लीमेंट जो आपके लिए सबसे बेस्ट रहता है। फिर तीसरे बारे में हम जाने कि कोई काफ़ी ज़्यादा सुस्ती किसी के अंदर रहती है, आलस आती है आपको काम करते वक्त, जिसको हम लेजीनेस जैसा कहते हैं, तो इसको भी ठीक करने के लिए आप ये हेल्थ के सप्लीमेंट को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखें तो इम्यूनिटी का काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम होता है कि जो कमज़ोर इम्यूनिटी वाले जो लोग होते हैं कि जिनकी इम्यूनिटी काफ़ी कम है, तो उनके लिए ये मेडिकेशन जो वो सबसे बेटर है, सबसे बेस्ट है कि जो आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में, इम्प्रूव करने में मदद करता है। फिर किसी को बार बार इन्फेक्शंस हो रहे हैं तो इसका एक रीज़न भी होता है कि आपकी इम्यूनिटी कम है, तो जिनको इस तरह के प्रॉब्लम है कि बार बार आपको इन्फेक्शन हो रहा है, आप बीमार होते रहते हैं और उसके कारण आपको शरीर में कमजोरी आ जाती है, तो ये लोग जो है वो ये मेडिकेशन को खास यूज़ करेंगे जिससे आपका ये प्रॉब्लम जो है वो ठीक होगा, because आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी तो बार बार जो संक्रमण हो जाता है, बार बार आपको इन्फेक्शन होता है वो नहीं होगा और आप जो है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी जो है वो फील करेंगे हेल्थ होके टैबलेट को लेने के बाद। फिर आ, किसी भी बीमारी से रिकवर होने के बाद, किसी भी बीमारी से रिकवर होने के बाद भी आप ये मेडिकेशन ले सकते हैं कि मान लो कि आपको कोई भी ऐसा बीमारी हुई थी, जैसे कि कोई कोई आपको वायरल इन्फेक्शन हुआ था, बैक्टीरियल इन्फेक्शन वगैरह हुआ था, और उसके बाद आपके शरीर के अंदर एक कमजोरी जैसी आ गई है, आप थकावट वगैरह महसूस कर रहे हैं तो भी ये मेडिकेशन आप जो एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के तौर पे रूटीन में यूज़ कर सकते हैं। फिर अब बात करते हैं ये हेल्थ के सप्लीमेंट्स के डोज के बारे में और उसके पैकिंग के बारे में भी यहाँ मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो मेडिकेशन वो इस तरह से प्रॉपर पैकिंग के अंदर जो अवेलेबल होता है। तो जैसे आप उसका ये ब्लिस्टर जो है वो ओपन करते हैं तो उसमें से आप जो है वो टैबलेट को इजीली जो है वो रिमूव कर सकते हैं। तो उसका जो डोज रहता है डेली जो है वो आपको एक टैबलेट जो है वो यूज़ करनी होती है। फिर उसकी प्राइस की हम बातें तो करें तो अगर आप ये वाला परचेस करते हैं ब्लिस्टर पैकिंग की जो 10 टैबलेट का अवेलेबल है तो उसकी प्राइस रहती है hundred and ten rupees of ten tablet मतलब कि ग्यारह रुपये की आपको जो है वो एक टैबलेट पड़ती है। और अगर आप उसका वैल्यू पैक जो है वो परचेस करते हैं, जो इस तरह का एक वैल्यू पैक आता है तो वैल्यू पैक की प्राइस रहेगी थ्री हंड्रेड रुपीज़ रहेगी और थर्टी टैबलेट्स की। तो अगर आप वैल्यू पैक परचेस करते तो आपको दस रुपये में जो है वो एक टैबलेट जो है वो पड़ती है। आगे जानते हैं उसके वर्किंग के बारे में तो किस तरह से ये मेडिकेशन जो है वो काम करती है, कैसे आपको एनर्जी देती है, किस तरह से आपको स्टेमिना देती है। तो उसके अंदर जो जिनसेंग है तो जिनसेंग क्या करता है, आपके शरीर के अंदर जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर देता है। काफ़ी अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन होता है आपके शरीर के अंदर, जिसके कारण आप 24 घंटे तक एक्टिव एनर्जी जो है वो आपको मिलती रहती है। तो जिनसेंग आपको ट्वेंटी फोर आवर्स तक एक्टिव एनर्जी जो है वो प्रोवाइड करता है और आपको एक प्रॉपर स्टेमिना देता है। लैक्टिक एसिड जो है वो मसल्स में रिड्यूस करता है मसल्स के अंदर, कि जिससे जो भी पर्सन इसको यूज़ करता है उसको काफ़ी अच्छा स्टेमिना मिलता है, मसल्स उसके काफ़ी ज़्यादा जो है वो मजबूत बनते हैं। टॉरिन ही सिमिलरली काम करता है कि जो आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है, आपके मसल्स को जो है वो काफ़ी अच्छा बिल्डअप करता है कि जिससे आप काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक जो है वो महसूस करते हैं। तो एनर्जेटिक रहने में ये मेडिकेशन जो है वो आपको मदद करती है स्पेशली। फिर नेक्स्ट हम देखें एमिनो एसिड, तो एमिनो एसिड क्या करते हैं, मसल्स की ग्रोथ जो है वो बढ़ाने में मदद करते हैं, मसल डेवलपमेंट के अंदर हेल्प करते हैं, विटामिन एंड मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन वगैरह है उनके मेंटेनेंस वगैरह में हेल्प करते हैं, जिससे ओवरऑल आपकी जो है वो हेल्थ अच्छी बनती है। विटामिन्स भी स्पेशली क्या करते हैं कि बेटर एब्जॉर्प्शन और यूटिलाइजेशन जो होता है फैट एंड कार्बोहाइड्रेट का, कि जिसके थ्रू हमें एनर्जी मिलती है, तो उसके लिए हेल्प करते हैं कि जिस तरह से ये भी आपकी एनर्जी बूस्ट करने में मदद करता है। मिनरल्स भी सिमिलरली काम करते हैं कि जिससे आपकी बॉडी को एक एनर्जी मिलती है। तो ओवरऑल एक कंक्लूजन पे हम आए तो ये मेडिकेशन जो है आपको 24 आवर्स तक एक एक्टिव एनर्जी प्रोवाइड करता है कि जिसके भी उसके ओवरऑल जितने भी अलग अलग कंटेंट हैं वो आपका मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करवाते हैं एंड आपकी हेल्थ को इम्प्रूव करने में जो है वो काफ़ी मदद करते हैं, स्पेशली पुरुषों के अंदर जिनकी एनर्जी है उनकी स्टेमिना वगैरह बढ़ाने में काफ़ी ये मदद करता है और आप 24 आवर्स तक काफ़ी एनर्जेटिक जो है वो महसूस करते हैं।
साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो ये मेडिकेशन के कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। स्पेशली आपको जो प्रॉपर डोज है उसी डोज में यूज़ करने की जिससे कोई भी आपको साइड इफ़ेक्ट वगैरह नहीं होगी। फिर काफ़ी सेफ़ है, इफ़ेक्टिव है ये वाला सप्लीमेंट। अब बात करते हैं उसके वार्निंग्स वगैरह के बारे में। तो जब भी आप ये मेडिकेशन को यूज़ करते हैं तो उसका जो लेबल है, जो कंटेंट लिखा हुआ है कि आप जो परचेस करते हैं इसमें भी एक प्रॉपर यहाँ पे आपको एक कंटेंट जो है वो मिल जाता है, तो वो आपको अच्छे से रीड करना होता है। और ये वीडियो में भी मैंने आपको आगे उसका पूरा कंटेंट जो है वो समझाया है। तो वो लेबल आपको रीड करना होता है, इसमें से कोई भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी है तो आपको ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ नहीं करनी चाहिए। फिर सेकंड बात कि अगर आप प्रेग्नेंट है तो प्रेगनेंसी के दौरान इसको यूज़ नहीं करना है। फिर कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की हम बात करें कि कब इस मेडिकेशन को यूज़ नहीं करना है, तो जो प्रेगनेंसी पीरियड में आप यूज़ को यूज़ ना करें, जो पीडियाट्रिक्स है मतलब कि बच्चों में यू के अंदर यूज़ नहीं करना है, एज बिलो 18 है वो भी यूज़ ना करें, लैक्टेशन पीरियड है और किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी है तो भी आप ये सप्लीमेंट को यूज़ ना करें। फिर नेक्स्ट है उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के, क्योंकि ये कोई भी दूसरे मेडिकेशंस के साथ ड्रग ड्रग इंटरेक्शन नहीं करता, तो प्रॉपर सेफ है यूज़ करने के लिए। नेक्स्ट कि आप परचेस कैसे करें, तो आप अमेज़न से जो है उसको परचेस कर सकते हैं और परचेसिंग लिस्ट जो लिंक वगैरह है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। साथों साथ जो भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर है, किसी भी मेडिकल स्टोर पर से आप ये हेल्थ सप्लीमेंट को जो है वो परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सीखा डिटेल में हेल्थ ओके सप्लीमेंट के बारे में। Good luck and all the best.